जय CHAKRADHARI. आप में से बहुतों ने प्रश्न पूछे कि पीतल को किस प्रकार से रखरखाव करें, इनके बर्तनों को किस प्रकार से साफ करें। इस प्रकार से आपके हृदय में बहुत सारी जिज्ञासाएं उत्पन्न हुई और हम लोगों ने जो अभी कुछ दिन पहले ही परात का, पतीलों का, भगोनियों का इत्यादि, लोटे इत्यादि जो भी भांति भांति के पीतल के बर्तन हैं, रीति का पीतल के, उनका निर्माण किया, आप लोगों को वीडियो के माध्यम से दिखाया भी है। तो उसकी पूरी प्रश्नावली हमारे यहाँ पर पे चंद्रिका ने तैयार करी है कि किस प्रकार से आपके हृदय में कौन-कौन से प्रश्न उत्पन्न होते हैं और उनका जो उत्तर अपेक्षित है वह दिया जाए। तो वीडियो के माध्यम से जो जो इस चीज़ के जिज्ञासु हैं उन सबकी जिज्ञासाएं शांत करी जाएं, उसके लिए आज हम लोग आपके सामने उपस्थित हैं। तो आइए आरंभ करते हैं हमारे आज की पूरी प्रश्नावली जो कि पीतल के बर्तनों पर आधारित है। चंद्रिका इसका आरंभ करेंगी।
जय CHAKRADHARI. मैं चंद्रिका आपके समक्ष पीतल के बर्तनों को लेकर कुछ प्रश्न रखने जा रही हूँ। प्रश्न संख्या एक, पीतल के बर्तनों का इस्तेमाल घरों में क्यों आवश्यक है एवं इसके उपयोग से मानव शरीर पर किस तरह प्रभाव पड़ता है?
पीतल के बर्तनों को घरों में प्रयोग इसलिए करना चाहिए क्योंकि हम जो भोजन पकाते हैं उसमें विशेष रूप से अग्नि का बहुत बड़ा महत्व है। तापमान सब और बराबर होना चाहिए। आज की स्थिति यह है कि जितने भी बर्तन आज बाजार में उपलब्ध हैं उनमें से अधिकांश में एरर्स हैं, इस प्रकार के एरर्स हैं या फॉल्ट्स हैं, इस प्रकार की परेशानियां हैं कि जिस जगह से अग्नि दी जाए वो वहां से तो गर्म हो जाता है किंतु साइडों में से गर्म नहीं होते। तो पीतल एक बहुत सुचारू यंत्र है, एक इस प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है जिसमें तापमान बड़े अच्छे से फैलता है, इसलिए हमको पीतल का प्रयोग करना चाहिए। दूसरी बात, पीतल जो दो प्रकार का होता है, काकतुंडी और रीति का पीतल। तो आयुर्वेद की पुस्तकें बखान करती हैं रीति का पीतल का कि रीति का पीतल ही श्रेष्ठ है, सर्वश्रेष्ठ है, सर्वोत्तम है, इसमें ऊर्जा का संचरण अद्भुत होता है। तो आपको जो है घरों में रीति का पीतल के बर्तनों का प्रयोग करना चाहिए भोजन को पकाने के लिए, क्योंकि यह मजबूत भी है, इसमें ऊर्जाओं की धारा भी बराबर बहती है, अग्नि की धारा भी बराबर बहती है, और तो और इसमें किसी प्रकार का कोई विषैला एलिमेंट आपके भोजन में मिक्स नहीं होता, क्योंकि इस पर कलई की जाती है, तो कलई से यह और सेफ और सिक्योर हो जाता है। इसलिए अन्यत्र आप बर्तन देखेंगे, हालांकि मिट्टी के बर्तन भी है, मिट्टी के बर्तन में मेंटेनेंस ज़्यादा है, पीतल के बर्तनों में उतनी मेंटेनेंस नहीं है। तो इस प्रकार से बहुत सारे घटक हैं जो हमको प्रेरित करते हैं कि हमारे किचन में हम लोग पीतल के बर्तनों का ही प्रयोग करें।
प्रश्न संख्या दो, क्या पीतल के बर्तनों का उपयोग रोजाना घर में कर सकते हैं?
हाँ, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। पीतल के बर्तनों का प्रयोग आप अपने घर में दैनिक रूप से कर सकते हैं, नित्य कर सकते हैं, रोज कर सकते हैं, सुबह शाम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपके लिए बहुत अच्छा है, आपके शरीर की धातु को पुष्ट करने वाली है। क्योंकि मैं फिर कहूंगा, रीति का पीतल का मुख्य काम हुआ टेम्परेचर को रोटेट करना बराबर मात्रा में, सम मात्रा में। उस पर कलई होती है, कलई आपके शरीर की धातुओं को पुष्ट करता है, चाहे वह स्त्री हो, चाहे वह पुरुष हो, चाहे वह बच्चा हो, चाहे वह बुजुर्ग हो, सभी के लिए श्रेष्ठ है।
प्रश्न संख्या तीसरी, पीतल के बर्तनों की कोई खास बात बताइए।
हालांकि मैं प्रश्न संख्या दो में ही इसका उत्तर दे चुका हूं, फिर भी मैं आपको और इसमें विस्तारित रूप से बता देता हूं। पीतल के बर्तनों की विशेषता यही है कि वो तापमान को सम मात्रा में मेंटेन करता है। दूसरी विशेषता यह है कि मजबूत भी है। तीसरी विशेषता यह है कि यह फ्यूल भी कम खाता है, बहुत तेज अग्नि इसको नहीं चाहिए होती है। कम फ्यूल में ही इसमें जो है भोजन को अच्छी मात्रा में पकाया जा सकता है, बढ़िया तरीके से पकाया जा सकता है। यह पीढ़ी दर पीढ़ी तक चल सकता है, इसकी यह भी मुख्य विशेषता है। पीढ़ी दर पीढ़ी तक इस बर्तन को ट्रांसफर किया जा सकता है। और मैं कहूँ सूक्ष्म में बताऊँ तो पुराने ज़माने की हम बात करें तो स्त्री जब उसका विवाह होता था तो घरों में से पीतल और कांसे के बर्तन उपहार के रूप में दिए जाते थे। विवाह की प्रसन्नता में, खुशी में, उस खुशहाली में बेटी को दिए जाते थे। क्यों? उनका देने का एक कारण यह भी था, हालांकि आपके जीवन में ऐसा कोई दिन ना आए, मैं ऐसी कामना करता हूं, किंतु क्षमा कीजिएगा, ये बात मुझे फिर भी प्रकट करनी पड़ेगी। पीतल के बर्तनों का अपना एक मोल है, अपना एक भाव है। आज उसकी जो दाम है, आज जिस रेट में वो उपलब्ध है, आज से 10 साल बाद, 15 साल बाद उसकी वैल्यूएशन में कमी नहीं होगी, अभी तो बढ़ जाएगी। तो आर्थिक रूप से भी कभी ऐसा कोई दिन, जब ऐसा दिन आ जाए कि बर्तनों को ही बेच करके जो है आपको पैसा लेना पड़े, तो वहां पर भी एक संपत्ति के रूप का यह काम करता है। बर्तनों में ऐसी विशेषता पीतल में है।
प्रश्न संख्या चार, क्या पीतल के बर्तन अम्ल एवं क्षार पदार्थों के साथ रासायनिक अभिक्रिया करते हैं?
हम्म
अगर करते हैं तो मानव शरीर पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है?
पीतल के बर्तन जो है अम्ल एवं क्षार, इसमें मुख्य रूप से हम देखें तो अम्ल जो प्रवृत्ति के तत्व हैं उनसे प्रतिक्रिया बिल्कुल करते हैं, और क्षार में हम देखें तो कुछ ऐसे मटेरियल्स भी हैं जिनमें क्षार से भी पीतल जो है प्रतिक्रिया करता है, जैसे तेल, घी, ये क्षार हैं किंतु इनसे पीतल प्रतिक्रिया करता है। और अम्ल में जैसे नींबू है, अम्ल में जैसे इमली है, या जितनी भी प्रकार की खटाई जो भी चीज़ें, अमचूर है, इनसे भी पीतल प्रतिक्रिया करता है। जो कढ़ाई है, जो लोग कढ़ाई का प्रयोग करते हैं अपने किचन में, अपने पकवान घर में, वहाँ पर कढ़ाई में यदि कलई कर दी जाए तो चाहे आप अम्ल का प्रयोग करें चाहे क्षार का प्रयोग करें, दोनों अवस्था में ये सुरक्षित है। किंतु जैसे कहीं कहीं पर कलई का प्रयोग नहीं किया जाता, उदाहरण के रूप में कई लोग जो है पीतल की परात का प्रयोग करते हैं, उसमें कलई नहीं करवाते। क्यों? क्योंकि उसका प्रयोजन केवल एक ही रहेगा, आटे को गूंथना। आटे से पीतल रिएक्ट नहीं करता है। किंतु मान लो कोई परात में, जैसे परात चौड़ी होती है, ऊंचाई उसकी कम होती है, उसमें तेल भर के कोई जलेबी तलना चाहे तो तेल से पीतल रिएक्ट करता है। इस रिएक्शन के कारण वो जो भोजन है उसमें दोष उत्पन्न हो जाता है। तो आप कलई करके रखें, कलई का प्रयोग करें और उससे भोजन बिल्कुल सुरक्षित रहेगा। फिर चाहे आप अम्ल का प्रयोग करें चाहे क्षार का। और यदि आप कलई नहीं करते हैं तो इसके प्रयोग बहुत सीमित हो जाते हैं। जैसे आप उसमें पानी भर के पी सकते हैं, है ना, तो पानी तक ये सीमित है, पानी कोई रिएक्शन नहीं करता है पीतल के साथ में। किंतु आप शिकंजी बना के पियेंगे तो अकेला पीतल उससे रिएक्ट करेगा, इसलिए कलाई का होना भी आवश्यक है। किंतु जैसे पानी का लोटा है, अब लोटे में आप यदि प्रयोग ही उसको पानी पीने के लिए करेंगे तो कलाई की आवश्यकता नहीं है, पानी से ये रिएक्ट नहीं करता है। तो आपको अम्ल और क्षार में यह देखना होगा कि किन अम्ल तत्व से या किन क्षार तत्व से पीतल रिएक्ट कर रहा है।
तो जिनसे वो रिएक्ट करता है उसका आपको प्रयोग नहीं करना है। और यदि रिएक्शन से आपको बचना है तो कलई करनी बहुत आवश्यक है। और यदि आप ऐसा कोई प्रयोग ही नहीं करेंगे जहां पर कलई की आवश्यकता पड़ती हो, तो आप साधारण जीवन में जैसा प्रयोग कर रहे हैं, जैसे जल डाल करके लोटे में पिया जाता है, वो पीते रहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस प्रकार से इसका प्रयोग किया जाएगा, इस प्रकार से ये रिएक्ट करता है।
प्रश्न संख्या पाँच, रसोई घर में उपयोग होने वाले कौन-कौन से पीतल के बर्तन आपके यहाँ उपलब्ध हैं और उनकी कोई खास बात बताइए।
हमारे पास पीतल में कई प्रकार के बर्तन हम लोगों ने निर्माण किए हैं। इसमें पहली चीज़ तो यह है कि खास बात आपको मैं फिर से बता देता हूँ कि हम लोग रीति का पीतल का प्रयोग कर रहे हैं। आयुर्वेद चूंकि बार बार यह पुकारता है, बार बार यह कहता है, बार बार यह निर्दिष्ट करता है कि आपको पीतल के बर्तनों का यदि प्रयोग करना है तो पीतल की क्वालिटी रीति का होनी चाहिए। तो हम लोग उस रीति का पीतल को ही काम में ले रहे हैं। रीति का पीतल ही ऐसा पीतल है जिसमें मैग्नेटिक वाइब्रेशंस को भी पकड़ने का जोर है, तो टेम्परेचर को भी बराबर मात्रा में घुमाने का जोर है। तो उस पर जब कलई की जाती है तो जैसे भोज्य रांगा को भी वो बढ़िया तरीके से पकड़ता है, उसकी एज ज़्यादा होती है। कम फ्यूल में भोजन पक जाए, वो भी रीति का पीतल का ही काम है। तो उसमें हमने जो जो बर्तन बनाए हैं उसमें जैसे भगोनी हो गई, जैसे रोटी का तवा हो गया, जैसे परात हो गई, जैसे तड़का पात्र हो गया, जैसे कढ़ाई हो गई, जैसे लोटा हो गया, ये सब चीज़ें हमने बनाई हैं। कुछ कुछ लोगों की मांग पर हमने जो है थालियां भी बनाई हैं। हालांकि यदि आप पीतल की थाली का प्रयोग करते हैं तो उस पर भी कलई होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आप जो भोजन खाएंगे वह तो अम्ल और क्षार तत्वों से मिक्स होता है। तो इस प्रकार से पीतल के ये बर्तनों का निर्माण हमने करा है और लोग जिस प्रकार से आदेश देते हैं वैसा वैसा उनके लिए और बना दिया जाता है। तो ये ये बर्तन हमने बनाए हैं। इसमें तवे पर हम लोगों ने कोई कलाई नहीं करी है, कलाई का उस पर कोई काम नहीं, क्योंकि रोटी से, आटे और रोटी से पीतल रिएक्शन नहीं करता है।
प्रश्न संख्या छः, पीतल कितने प्रकार के होते हैं एवं कौन-कौन सा पीतल मानव के लिए उपयोगी है?
हालांकि हम लोग इस पर पीतल पर एपिसोड बना चुके हैं कड़े के ऊपर, उसमें हमने ये वैरायटी बताई थी पीतल कितने प्रकार का होता है। पीतल दो प्रकार का होता है, काकतुंडी और दूसरा रीति का पीतल। काकतुंडी पीतल जो है त्याग करने योग्य है, इसका कोई काम हमारे जीवन में वैसे है नहीं सिवाय सजावट का सामान बनाने के। यदि आप किचन पर्पज से कोई चीज़ ले रहे हैं जिसका कहीं ना कहीं अंश आपके शरीर में जाता हो किसी ना किसी रूप में, या धातुओं की ऊर्जा के संचरण में जाता हो, वहाँ पर रीति का पीतल ही श्रेष्ठ बताया गया है आयुर्वेद की पुस्तकों में। तो आपको जो भी काम में लेना है, कम से कम भोजन इत्यादि की सामग्रियों को बनाने के लिए, तो आप रीति का पीतल का ही प्रयोग करें। यहाँ तक कि कई बार पीतल की भस्में भी बनती हैं या और भी चीज़ औषधियाँ बनती हैं, या कुछ कुछ जगह ऐसा भी कुछ दवाइयाँ बनती हैं जो पीतल के बर्तनों में ही जिनको रगड़ा जाए, इस प्रकार की दवाइयाँ भी बनती हैं। इनका प्रयोग सीमित है, हालांकि बहुत बड़ी मात्रा में नहीं बनती है। तो आयुर्वेद यही जोर देता है कि रीति का पीतल का ही प्रयोग करा जाए, वही श्रेष्ठ है। काकतुंडी को हमें त्याग कर देना चाहिए।
प्रश्न संख्या सात, पीतल के लोटे में किन किन पदार्थों का उपयोग करा जाना चाहिए एवं कौन सो का उपयोग नहीं करा जाना चाहिए?
पीतल के लोटे में आप यदि कलई कराते हैं तो ऐसा कोई पदार्थ नहीं है जिसका प्रयोग नहीं किया जा सकता, आप सबका प्रयोग कर सकते हैं। कलई नहीं कराते हैं तो आप विशेष रूप से जल का प्रयोग करें। आप चाय भी उसमें रख सकते हैं, आप दूध भी उसमें रख सकते हैं, किंतु बहुत देर तक नहीं। और जल की कोई सीमा नहीं है, आप जल चाहे 24 घंटे रखें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चाय इत्यादि जो है आप यदि बना करके रखते हैं तो आप उसको एक दो घंटे तक रख सकते हैं। हालांकि इतनी देर में चाय ठंडी हो जाती है, सामान्यतः लोग पीते नहीं हैं ठंडी चाय को, तो, तो जब तक गर्म से ठंडी हो जाए तब तक आप रख सकते हैं। उसके बाद आप पात्र बदलने में, आपको गर्म करना है तो गर्म करने वाले पात्र में गर्म करके दोबारा डालने में कोई परेशानी उसमें नहीं है। किंतु इसमें स्टोरेज नहीं किया जाएगा, चाहे दूध हो चाहे चाय हो, इसका स्टोरेज नहीं किया जाएगा। छाछ आप जो है लोटे में नहीं डालेंगे क्योंकि वो खटाई लिए हुए होती है तो वो रिएक्ट करेगी। तो कलई करानी हो लोटे के अंदर, कलई करने के बाद आप कोई भी पदार्थ डालें, कोई प्रकार की रोक नहीं है। आप लोटे में कलई नहीं करते हैं तो आप उसको जल तक ही, पानी तक ही सीमित रखें तो ज़्यादा अच्छा है।
प्रश्न संख्या आठ, क्या पीतल के लोटे पर कलई की जाती है? अगर करी जाती है तो वह कैसे?
हाँ बिल्कुल, आप चाहें तो करवा सकते हैं या चाहें तो स्वयं भी कर सकते हैं। करने का तरीका कैसे होता है हमने वीडियो में सिखाया है, इसका भी वीडियो बना रखा है कि कलाई आप स्वयं अपने घर पे कैसे करें, कोई भी गृहिणी भी इसको अपने घर पे कैसे करें, हमने सिखाया हुआ है। और फिर भी आपको घबराहट होती है तो जो भी आपके स्थानीय कोई कारीगर हो आप उससे करवा लें। सामग्री आप कलाई की हमसे चाहें तो मंगा सकते हैं, वेबसाइट पर हम लोगों ने डाली हुई है। और अब पूरी तरह से यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप उसको क्या प्रयोग में लेना चाहते हैं। कलाई करी जा सकती है, कलाई करने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
प्रश्न संख्या नौ, पीतल के तवे पर रोटी बनाने से क्या शरीर पर कोई लाभदायक प्रभाव पड़ता है?
हाँ, ये प्रश्न बहुत अच्छा है। पीतल का तवा अमूमन लोग नहीं जानते हैं, उन्होंने पहली बार ही देखा है, बहुत लोगों ने तो पहली बार ही देखा। जब इसको हम वीडियो बना रहे थे तो वहाँ से लोगों के जो प्रश्न आए वो इस प्रकार से आए कि पीतल का तवा क्या ये भी बनता है? तो आपकी सूचनार्थ मैं बताना चाहूँगा, पीतल का तवा इसमें भी वही गुण है जो पीतल के अन्य अन्य पात्र में है, जैसे तापमान को सब तरह से बिखेरना। और इसकी भी मुख्य बात यही है कि इसमें तापमान बहुत कम चाहिए होता है, यानी कि बहुत तेज़ फ्यूल नहीं चाहिए होता, कम फ्यूल में आप अच्छी चपाती पका पका सकते हैं। और तो और जैसे मान लो इस पर चपाती आप यदि रखते हैं तो वो चिपकती नहीं है, यह भी इसकी विशेषता है। हाँ, किंतु आपको सावधानी इतनी रखनी है कि तेल घी का प्रयोग इस पर ना करें। यह केवल चपाती पकाने के लिए ही सर्वश्रेष्ठ है। मैं यहाँ तक कहूँगा कि सर्वश्रेष्ठ है। इस प्रकार से पीतल का तवे का प्रयोग किया जा सकता है।
प्रश्न संख्या दस, क्या पीतल के तवे पर गेहूं रोटी के अलावा कोई और रोटी पकाई जाती है, जैसे मक्का, बाजरा, डोसा, चीलड़ा आदि पकाया जा सकता है?
हाँ, आप पीतल के तवे पे वो हर चीज़ बना सकते हैं जिसमें तेल घी का प्रयोग ना होता हो।
जैसे आप रोटी पका रहे हैं तो रोटी में तेल घी नहीं लगता है, पूरी सिक जाए उसके बाद घी लगाते हैं, या कोई जो लोग तेल लगाते हैं तो पूरी सिकने के बाद चपाती पे तेल लगा के ऊपर से और वो अपनी थाली में पुरुषगारी करते हैं। तो जब तवे पर ही जहाँ पर तेल या घी का प्रयोग करना हो तो आप पीतल के तवे का प्रयोग नहीं करेंगे। अब आप चाहें, अब इसी से आप निर्णय ले लीजिए कि जैसे आपको यदि मान लो बाजरे की रोटी बनानी हो तो बाजरे की रोटी बिना चिकने के बन जाती है, बिना तेल घी के बन जाती है, ऊपर से आप खूब तेल डालो। और जैसे चीला है ये बिना तेल के नहीं बनता है, तो आपको तेल डालना पड़ेगा। तो दिखती सी बात है कि आपको कुछ या तो ऐसी विधि ढूंढनी पड़ेगी कि आप तेल ना डालें और वो चीला बन जाए। ऐसी विधि नहीं है तो आप उस पर चीला नहीं बनाएंगे। यानी कि फिर सारांश में मैं यही कहूँगा कि जिस भी चीज़ में तेल घी को आपको डालना हो वो पीतल के तवे पे नहीं पकाई जाएगी, और जिस के अंतर्गत तेल घी डलता हो वो पीतल पे बिल्कुल नहीं पकाया जाएगा, जिसमें नहीं डलता हो उस उस चीज़ को आप उस पर पकावें, तब वो कारगर होगा।
प्रश्न संख्या ग्यारह, क्या पीतल का तवा नॉन स्टिक है? क्या इस पर कलई होती है या करी जा सकती है?
पीतल का तवा, वैसे मैं कहूँ कि नॉन स्टिक जो है, ये जो टर्म है नॉन स्टिक, यह टेफ्लॉन की कोटिंग, कोई केमिकल है टेफ्लॉन उसको बोलते हैं। अब मुझे तो इतनी जानकारी नहीं है कि कंपनी है या केमिकल है, जो भी है टेफ्लॉन से वो बहुत प्रचलित है। तो टेफ्लॉन जो है वो उसके ऊपर कोटिंग करी जाती है उस चीज़ की, जिसके कारण से उसको नॉन स्टिक कहा जाता है। किंतु जो पीतल है उसका ये गुणधर्म है कि आप रोटी उस पर यदि सेकेंगे तो वो चिपकेगी नहीं, यदि उस पर आंच बराबर है तो, यानी आपने बहुत तेज़ अग्नि कर दी जिससे कि उसका तापमान बहुत तेज़ हो गया तो, तो फिर रोटी चिपकेगी। किंतु प्राकृतिक रूप से धातु में ऐसा गुणधर्म है कि कम फ्यूल पे आप धीमी आंच पे यदि उस पर रोटी सेकते हैं तो बड़ी अच्छी कुरकुरी, बहुत बढ़िया फूलती भी है और चिपकती भी नहीं है। एक रोटी आपने सेकी और आप उसको जो है रोटी को लेकर के फिर एक बार एक कपड़ा फेर दें ताकि जो कुछ कण हैं बारीक बारीक जो जल जाते हैं आटे के वो सब साफ हो जाएं। नई रोटी आप रखेंगे तो आप उसको इस तरीके से पका सकते हैं। तो प्राकृतिक रूप से यह उसका गुण हुआ कि उस पर रोटी चिपक नहीं रही। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं टेफ्लॉन का इस पर कोई लेना देना नहीं। और यदि आप, आपने पूछा जैसे क्या इस पर कलई करी जा सकती है, क्या कलई करी जा सकती है, लेकिन आप जो है उसमें तवे का शेप बदलना पड़ेगा। रोटी के लिए जिस प्रकार से ऐसा शेप होता है कटोरे जैसा, थोड़ा सा गहरा होता है, किंतु जो है कलई यदि आप करते हैं तो फ्लैट सरफेस चाहिए। क्यों? क्योंकि अग्नि के कारण क्या होता है कि रांगा जो है कई बार वो बीच में इकट्ठा होने लगता है। तो इसलिए रोटी के लिए तो हम लोग रिकमेंड नहीं करते हैं कि आप इस पर कलई कराओ, किंतु आप डोसा बनाते हैं तो डोसा तवा अलग से बनेगा फ्लैट सरफेस का, आप उस पर चाहे तो कलई करके डोसा डोसा आप पकाओ, तब फिर कोई दिक्कत नहीं है। चाहे तेल लगाओ, चाहे घी लगाओ, चाहे पानी लगाओ, चाहे कुछ भी लगाओ, चाहे नींबू निचोड़ दो तो भी कोई दिक्कत नहीं। कलई उस चीज़ की रक्षा करेगा और आपके मन मुताबिक आपको परिणाम देगा।
प्रश्न संख्या बारह, सब्जी के अलावा भी क्या इसको अन्य प्रयोग में लिया जा सकता है, जैसे कि कुछ पकाने के लिए अचार, आंवला, मिठाई या हलवा इत्यादि?
हाँ, आप कढ़ाई का प्रयोग ले सकते हैं, चाहे आपको हलवा बनाना हो, चाहे अचार बनाना हो या सब्जियाँ पकानी हो। आप कलई करी हुई कढ़ाई का प्रयोग किसी भी रूप में कर सकते हैं, किसी भी प्रयोग में कर सकते हैं, कोई हानि कोई नुकसान नहीं है, आपके लिए वो सुरक्षित है। आप आराम से बेधड़क उसका प्रयोग करें।
प्रश्न संख्या तेरह, इस पर रांगे की कलाई क्यों की जाती है?
रांगे की कलाई इसीलिए करी जाती है ताकि अम्ल और क्षार के जो तत्व हैं वो पीतल से रिएक्ट ना करें, और रांगा एक घुलनशील धातु है, घुलता है तो आपके भोजन में रांगे की मात्रा आती है। मैं फिर कहूँगा रांगे का अपना गुण है, वो आपके शरीर को पुष्ट करता है। स्त्री हो या पुरुष, उसके शरीर की धातु की रक्षा करता है। तो रांगा एक बहुत महत्वपूर्ण मिनरल है, खनिज है, बहुत महत्वपूर्ण तत्व है हमारे शरीर को बनाने के लिए। तो रांगा जाता है तो बहुत अच्छा है, और पीतल के ऊपर परत के रूप में वो रहता है तो आपके भोजन की रक्षा भी करता है, यानी कि अम्ल और क्षार का कोई रिएक्शन नहीं होने देता। और ऐसा भी नहीं कि साहब कि आपने रांगे कलाई करी वो पूरा मेल्ट होकर के घुस जाए भोजन के अंदर, ऐसा भी नहीं होता। बहुत मामूली मात्रा जो कि हमारे शरीर को आवश्यक है, एक बार के भोजन पकाने में उतनी मात्रा रांगे की उतर के जाती है। एक बार कलाई का किया हुआ बर्तन लगभग लगभग जो मेरा अनुभव है, लगभग एक वर्ष तक उस पर कलाई दोबारा कराने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आप यदि मान लो स्टील का चम्मच लेकर के या खुरपी लेकर के उस पर रगड़ोगे बुरी तरह से तो तो कलाई का उतरना तय है। किंतु आप सामान्य जैसे व्यक्ति प्रयोग करता है आसानी से, या लकड़ी के चमचे से, या स्टील का भी चमचा प्रयोग कर रहा है तो उससे धीमे धीमे बहुत ज़्यादा खुरच नहीं रहा, तो लगभग लगभग एक वर्ष तक किसी भी पीतल के बर्तन की कलाई चलती है। एक वर्ष बाद आप खुद उसको अपने घर पे कर लें। विधि हमने सिखाई हुई है, प्रोसेस हमने दे रखा है, उसकी सामग्रियाँ क्या लगेंगी वो भी हमने देना शुरू किया है अपनी वेबसाइट पे। अन्यथा आपके शहर में यदि सुविधा है तो आप खुद भी लोकल किसी व्यक्ति से जो इस विद्या को जानता हो उससे भी कलाई करवा सकते हैं। अभी आपके चुनाव पर निर्भर करता है। इस प्रकार से कलाई का प्रयोग होता है।
प्रश्न संख्या चौदह, क्या कलाई करने से इसके गुणों पे कोई प्रभाव पड़ता है?
पीतल के गुणों पर कलाई करने से तो कोई प्रभाव नहीं पड़ता। पीतल का अपना गुण है, कलाई का अपना गुण है, और कलाई जब चढ़ती है तो आपके लिए वो बर्तन सुरक्षित हो जाता है, क्योंकि अम्ल और क्षार दोनों आप इसमें पका सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गुणों में यह एक प्रकार से आप कहते हो दोनों का गठजोड़ हुआ तो अद्भुत परिणाम हमारे शरीर को मिले, इस प्रकार से इसका प्रयोग किया जाता है।
प्रश्न संख्या पंद्रह, पीतल के परात का उपयोग क्या-क्या बनाने के लिए किया जाता है?
पीतल के परात का आप, हम लोगों ने जो डिज़ाइन करा है उसमें हमने ये देखा है कि उसमें या तो आटा गूंथ लो, आटा कुछ लोग गूंथते हैं, उसके अलावा यदि वो चाहते हैं कि हम इसमें जलेबी बनाएं, क्योंकि उसका लगभग शेप वैसा ही है, तो जलेबी बनाने वाला जलेबी बना सकता है, इमरती बनाने वाला इमरती बना सकता है, किसी को भुजिया तलने हो तो भुजिया तले।
हम्म,
हमने तो कलाई का ऑप्शन दिया है।
हाँ जी।
तो आप जो है इस प्रकार से आटा गूंथने के अलावा भी और प्रयोग भी ले सकते हैं। मूल मूल जो काम है परात का वो तो आटा गूंथने का ही है, तो आटा गूंथने तक आप सीमित रखें तो कोई दिक्कत नहीं है। आप उससे दो काम और निकालते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपके चुनाव और आपकी उपयोगिता और आपकी चॉइस पर ही पूरा निर्भर कर रहा है कि आप कैसे उसका प्रयोग करेंगे।
प्रश्न संख्या सोलह, क्या हम परात पर खुद कलाई कर सकते हैं?
हाँ, आप लोग परात पर खुद भी कलाई कर सकते हैं। थोड़ा अभ्यास आपको करना होगा। विधि हमने सिखाई हुई है, वीडियो हमने बनाया हुआ है, आप उसको देखें, आपको पूरी जो उसका पूरा कंसेप्ट है, उसकी जो पूरी आत्मा है वो समझ में आ जाएगी कैसे क्या करना है। तो आपके स्किल्स आप डेवलप करें और खुद कलाई करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, घर पे किया जा सकता है।
प्रश्न संख्या सत्रह, परात पर मठार क्यों करी जाती है?
परात पर मठार जो है उस पर ठोकते हैं, हाँ, थोड़े से हमने प्रोसेस बताया था वीडियो के अंदर। तो मठार एक आवश्यक क्रिया है ताकि परात को और मजबूती मिल जाए। हालांकि हमारी परात तो सामान्य परातों से मजबूत है, किंतु उसको और बल देने के लिए और मजबूती देने के लिए कि वो और पीढ़ी दर पीढ़ी चल जाए, हमने उस पर मठार करी है। इससे परात को बहुत मजबूती मिलती है, इस कारण से हम लोग मठार करते हैं।
प्रश्न संख्या अठारह, पीतल के बर्तनों को साफ किससे करना चाहिए?
हम्म, ये बहुत लोग पूछते हैं कि पीतल के बर्तनों को हम साफ़ कैसे करें। उनको बहुत समस्या आती है कि सामान्य डिटर्जेंट से हम साफ़ करें या डिश वॉशर से साफ़ करें या क्या करें इसका। तो पहली चीज़ आप जान लीजिए कि जो प्राकृतिक चीज़ें हैं उनसे आप पीतल के बर्तनों को साफ़ करें, वो सबसे श्रेष्ठ हैं। उदाहरण के रूप में जैसे आप इमली के पानी से साफ़ कर सकते हैं, आप नींबू नमक से साफ़ कर सकते हैं, आप राख से साफ़ कर सकते हैं, जो भी आसानी से उपलब्ध हो जाए। नहीं तो आप सबसे बढ़िया तरीका है, जैसे नींबू अमूमन रूप से हर घर में खाया जाता है, तो जो नींबू का टुकड़ा जो बचा उसको फेंके नहीं, आप उसको जो है लेकर के और अपने बर्तनों पर रगड़ देवें। आधे घंटे आप उसको ऐसा कैसा रख देवें और जो आधे घंटे बाद आप उसको हाथों से धो लें, वो बिल्कुल चनाचन करता हुआ बिल्कुल साफ हो जाएगा। तो सबसे आसान तरीका तो यही है। किसी को जल्दबाजी है, जल्दी रहती है, तो फिर जब जो अंत पंत जो केमिकल उपलब्ध हैं, डिश वॉशर उपलब्ध हैं, आप फिर उनका प्रयोग करिए। बाकी मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि जो जितनी नेचुरल चीज़ होगी, जितनी प्राकृतिक चीज़ होगी, आप उसका प्रयोग करके इमली से, नींबू से, इस प्रकार की चीज़ों, राख से अपने बर्तनों को साफ़ करेंगे तो वो श्रेष्ठ है। जल्दबाजी में उपलब्धता नहीं है तो फिर आप अंतिम चुनाव आपका है कि आप केमिकल्स का प्रयोग करें। बाकी हम पहले रिकमेंडेशन देते हैं कि जितनी प्राकृतिक वस्तु हो उससे साफ़ किया जाए तो पीतल के बर्तनों की लाइफ भी बढ़ती है, उसका जीवन भी बढ़ता है और आपके घर में उसका ऊर्जा का स्तर भी अच्छा रहता है। अब केमिकल तो केमिकल ही है और प्रकृति प्रकृति है। इस प्रकार से पीतल के बर्तनों को साफ करना चाहिए। कलाई वाले पीतल के बर्तनों को साफ करने के लिए आप बोरी के टुकड़े का, जूट के टुकड़े का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो ये विशेष चीज़ जानने के लिए तो इस प्रकार से इसको आप साफ करें, धोएं।
प्रश्न संख्या उन्नीस, पीतल के लोटे में आठ घंटे पानी रखने के बाद में दाग से दिखने लग जाते हैं, ऐसा क्यों होता है और क्या इसका जल सुरक्षित है?
हम्म ऐसा होता है। पीतल के लोटे में यदि आप रात भर पानी भर के रखते हैं, जैसे आठ घंटे या नौ घंटे तक, तो कुछ ऑक्सीडाइजेशन प्रोसेस उसके अंदर होता है। ऐसा तांबे में भी होता है, पीतल में नहीं तांबे में भी होता है। जल में भी कुछ तत्व होते हैं जैसे क्लोरीन, तो उनसे भी ये मेटल रिएक्शन करता है, या पानी में मौजूद जो ऑक्सीजन है उससे भी ये रिएक्शन करता है, किंतु उस जल में वो कोई खराबी नहीं आने देता। मेटल की प्रवृत्ति है कि मेटल यदि किसी भी प्रकार से कोई ऑक्सीडाइजेशन प्रोसेस हो रहा है तो उसकी सतह पर हो रहा है या उसके विष को वो अपने आप खींच के रख रहा है अपनी सतह पर, पर पीने वाले को, उपयोगकर्ता को उसका कोई नुकसान नहीं है। वो तो आपके शरीर को लाभ ही पहुंचाएगा, आपका कल्याण ही करेगा। हाँ, उसको साफ करने के लिए जो मैंने अभी आपको विधि बताई, आप नींबू का या इमली का प्रयोग करते हैं, वो कर लीजिए, आधे घंटे रख दीजिए लगा करके, उसके बाद धो लीजिए, वो पूरा साफ हो जाएगा चनाचन करता हुआ, और आप फिर उसको प्रयोग करें। तो इस प्रकार से होता है, तो घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप उसका बिना चिंता के प्रयोग करें।
प्रश्न संख्या बीस, आपके पीतल के बर्तनों में क्या खास बात है जो कि अन्य पीतल के बर्तनों में नहीं है?
हालांकि हमने इसका आरंभ भी इस चीज़ से करा था कि हम लोग रीति का पीतल का प्रयोग करते हैं, तो खास बात सिर्फ इतनी ही है हम लोगों में या हमारे बर्तनों में या जिसका निर्माण कर रहे हैं कि हम लोग आयुर्वेद की पद्धति अनुसार रीति का पीतल का प्रयोग कर रहे हैं, और कुछ खास, खास बात नहीं है। आपको इसी ग्रेड का, इसी श्रेणी का, इसी गुणवत्ता का कोई उत्पाद पीतल संबंधी कहीं पर भी मिलता है तो आप वहाँ से ले लीजिए। हमारा तो अंतिम ऑप्शन ही आप रखिए कि कहीं नहीं मिल रहा तो आप हमसे मंगावें, इतनी ही सुविधा हमने दे रखी है। बाकी लोकल यदि आप लेते हैं तो उससे बढ़कर क्या होगा, आपका अपना व्यवहार, आपका अपना समाज, आपका अपना बाजार, आपकी अपनी लोकेलिटी, उसको आप नंबर वन पे रखिए। नहीं मिलता तो फिर हम लोग बैठे हैं, क्योंकि बहुत लोगों ने ये भी शिकायत करी थी कि आप जो गुणवत्ता की चीज़ बताते हैं हमारे क्षेत्र में नहीं मिल रही है, उन लोगों के लिए हम लोग उपलब्ध हैं। मिल रही है तो उससे बढ़कर और क्या होगा। इसीलिए हम लोग बहुत बल देते हैं कि रीति का पीतल का कोई भी बर्तन हो तो उसका प्रयोग आपके जीवन में बड़ा कमाल का परिणाम देगा, बनस्पत काकतुंडी पीतल के या सामान्य जो पुराना पीतल है उसके मुकाबले। तो हम लोग रीति का पीतल के बर्तन बना रहे हैं, बस इतना ही खास है। तो इस प्रकार से आज की ये पूरी चर्चा हमारी समाप्त हुई और आ, सारे प्रश्न इन्होंने पूछ लिए हैं। और आपके हृदय में अभी भी कोई संशय हो, कोई प्रश्न हो तो आप मुझसे मेरे Whatsapp नंबर पर Whatsapp करके प्रश्न पूछ सकते हैं। मेरा नंबर है nine double eight seven nine one seven two double five. देर सवेरी सही, जब मुझे अवसर मिलेगा आपके प्रश्न का मैं उत्तर अवश्य ही दूंगा। और हमने हमारी वेबसाइट भी बना दी है W W dot CHAKRADHARI dot com, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं हम क्या-क्या उत्पादों का निर्माण कर रहे हैं। Instagram पर भी हम लोग आजकल जो है डालने लगे हैं किस प्रकार की चीज़ कैसे बनाई जाती है, आप वहाँ से भी हमको चाहें तो फॉलो कर सकते हैं। और Facebook पे भी हम लोग एक्टिव अब हो रहे हैं। तो इस प्रकार से सब तरफ से हम जितना हम लोग समझ पा रहे हैं, जान पा रहे हैं, अपने स्तर पर प्रयास कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सूचनाएं पहुँचाई जाए। इतना ही। और आपको लगता है ये वीडियो किसी काम का है तो आप अपने मित्रों के साथ ज़रूर साझा करें। बस इतना ही आपसे प्रेम निवेदन है। आज के लिए इतना ही। आज्ञा दीजिए। सुदर्शन CHAKRADHARI योगीराज श्री कृष्ण आपका कल्याण करें। जय CHAKRADHARI.